सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत हमारे Rg new apps YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग Laptop में जो है ड्राइव जो होता है Google drive, उसमें अगर आप फ़ोटो अपलोड करना चाहते हो तो कैसे अपलोड कर सकते हो ये बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको क्रोम ओपन कर लेना है। जैसे आप क्रोम ओपन करते हो उसके बाद फिर यहाँ पर आपको लिखना है ड्राइव। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है। इस तरीके से आप ड्राइव लिख के इसको सर्च कर लो। जैसे आप सर्च करते हो उसके बाद यहाँ पर जो आपको फर्स्ट वेबसाइट अभी देखने के लिए मिलेगा आप उस पर क्लिक कर सकते हो, या फिर आपको एक और ऑप्शन बताता हूँ कि वहाँ से आप डायरेक्ट यहाँ पर आ सकते हो Google drive में। तो अभी जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर हम जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हम डायरेक्ट ड्राइव में चले जाएंगे। और एक आपको यहाँ पर भी ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर क्लिक करके आप गूगल के जितने भी ऐप्स हैं यहाँ से आप जा सकते हो। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो यहाँ पर आपको जो है कि गूगल के जितने भी ऐप्स हैं वो दिखते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर ड्राइव का भी ऑप्शन है, तो यहाँ पर डायरेक्ट इसके ऊपर क्लिक करके आप ओपन कर सकते हो और यहाँ पर इस तरीके से भी आ सकते हो। जैसे हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं इस लिंक के ऊपर जो आपको वेबसाइट दिखता है Google drive का, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो अभी Google drive जो है वो ओपन हो जाएगा। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो यहाँ पर ये ओपन हो रहा है और ये ओपन भी हो चुका है। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो ये ओपन हो चुके हैं। अब आपको यहाँ पर न्यू का ऑप्शन मिलता है। इसके पहले आपको यहाँ पर वो जीमेल आईडी आपको लॉगिन करना है, यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है जिस पर आपको ये अपलोड करना है, ठीक है, वो आप सिलेक्ट कर लो वहाँ से। उसके बाद फिर आपको यहाँ पर न्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप न्यू के ऊपर क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पर अब आपसे पूछा जाएगा कि आप क्या अपलोड करना चाहते हो, फाइल अपलोड करना है, फोल्डर अपलोड करना है, या फिर आप यहाँ पर गूगल शीट्स वगैरह या फिर कोई फॉर्म वगैरह वो अपलोड करना है। तो अभी जैसे हमें एक फ़ोटो अपलोड करना है तो हम यहाँ पर फाइल अपलोड के ऊपर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम फाइल अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद अब आपका जो कि my computer जो होता है, जो आपकी डिस्क लगी होती है आपके कंप्यूटर में, ये वहाँ पर चला जाता है, जैसा कि आप देख सकते हो। अब आप यहाँ से जो है कि अपना वो फ़ोटो सिलेक्ट कर सकते हो जहाँ पर भी आपका हो। अभी जैसे कि आप देख सकते हो ये मेरा कंप्यूटर के अंदर माई ड्राइव के अंदर आ चुका है, ठीक है। यहाँ पर माई डाटा वाला जो मेरा ड्राइव है, डिस्क है, उसके अंदर आ चुका है। अगर आपको दूसरा कोई डिस्क लेना, अगर आपको यहाँ पर आपका फ़ोटो नहीं मिल रहा, आपने कहीं और रखा है, तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हो। अभी आप देख सकते हो यहाँ पर इस एरो के ऊपर क्लिक करके कंप्यूटर के ऊपर क्लिक कर दो। जैसे कंप्यूटर के ऊपर क्लिक करोगे फिर यहाँ से आप अपने उस डिस्क के अंदर जा करके वो फ़ोटो सिलेक्ट कर लो जो अभी आपको अपलोड करना है। तो यहाँ पर मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ से मैं कोई एक फ़ोटो सिलेक्ट कर लेता हूँ जिसको अभी मुझे मान लीजिए अपलोड करना है। फॉर एग्जांपल ये फोटो आपको दिख रहा होगा और एक ये फोटो दिख रहा है, ठीक है। तो चलिए ये वाला मैं फोटो अपलोड करना चाहता हूँ तो इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे मैं सिलेक्ट करता हूँ तो ये अभी अपलोडिंग चालू हो जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हो अपलोड दिखा रहा है, अपलोडिंग वन आइटम्स आपको देखने के लिए मिल रहा है, वन आइटम लिख के आ रहा है यहाँ पे।
और उसके बाद अभी ये कंप्लीट हो चुका है वन अपलोड, ठीक है। अब हम इसको देखेंगे कि कैसे मतलब ये अभी अपलोड हुआ या फिर नहीं हुआ, कैसे आप चेक करोगे। तो इसके लिए आपको यहाँ पे रिसेंट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप रिसेंट के ऊपर क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पर आपको ये देखने के लिए मिल जाएगा कि अभी ये फ़ोटो अपलोड हुआ है या फिर नहीं, और अगर अपलोड हो गया होगा तो वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा रिसेंट में। तो इस तरीके से आप Google Drive में अपने laptop से फ़ोटोज़ अपलोड कर सकते हो, वीडियोज़ भी इसी तरीके से अपलोड कर सकते हो, कोई फाइल फोल्डर करना है तो वो भी इसी प्रोसेस से आप अपलोड कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ comment करके ज़रूर बताना।